P protein is the constitute constituent of, तो पी प्रोटीन जो है ये सिव ट्यूब में कैलोस बैंड जो है उनके साथ जो है उसके साथ मिलके काम करता है, उसको सील करने का, उसको पैक करने का काम करता है। इन्फेक्शन वगैरह जो है वो विंटर सीजन में, क्योंकि उनकी एक्टिविटी कम हो जाती है तो इन्फेक्शन वगैरह ना हो, इन्फेक्शन वगैरह से उसे बचाया जा सके और वाटर लॉस से उसे सूखने से बचाया जा सके, ड्राई होने से बचाया जा सके, तो उसके लिए काम करता है। तो P protein is a constitute of, तो हम सिव ट्यूब की बात करें तो सिव ट्यूब जैसा कि हमें पता है कि हमारे को मिलती है भाई फ्लोएम के अंदर, जाइलम के अंदर ये हमारे को देखने को नहीं मिलेगी। तो सिव ट्यूब एलिमेंट की हम बात करते हैं, सिव ट्यूब एलिमेंट डायरेक्ट यहाँ पर आंसर आ जाएगा। जाइलम यहाँ पर आंसर है तो जाइलम जो है उसका पार्ट नहीं होती है सिव ट्यूब, तो हमारा आंसर नहीं जाएगा। पेरिसाइकल से इसका कोई लेना देना नहीं है, पैरेन्काइमा से इसका कोई लेना देना नहीं है, तो थर्ड में भी हमारा आंसर जो है वो चला जाएगा sieve tube element with callose band, ये हम कैलोस के साथ इसको बोल सकते हैं।